Hello friends, welcome back to my channel Divya help kitchen. तो आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही इजी वे में गेहूं के आटे के हम laddu कैसे बना सकते हैं घर में, वो भी केवल 2 चम्मच घी से, वो बताऊंगी। तो इन लड्डुओं को आप बिना चीनी के बना सकते हो, बिना कोई आपको बुरा के इस लड्डुओं को बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही कम चीनी में बना के तैयार कर सकते हो। जितने दिखने में अच्छे लग रहे हैं ना, उससे कई ज़्यादा खाने में हेल्दी और टेस्टी होते हैं ये। तो बिना चीनी के केवल 2 चम्मच घी से आप गेहूं के आटे के laddu बना के तैयार कर सकते हो। और इस laddu को बनाने के लिए आपको कोई एक्स्ट्रा चीज़ की भी ज़रूरत नहीं है, बहुत ही आसान तरीके से घर के सामान से आप बना सकते हो। तो ये सबसे पहले तो मैंने गेहूं का आटा ले लिया है। तो गेहूं का आटा इस टाइम मैंने जो नॉर्मली हम रोटियां बनाते हैं ना, वो वाला आटा लिया है। अगर आपके पास थोड़ा सा मोटा दरदरा आटा होना तो आप उसको ले सकते हैं, उससे भी बहुत ही अच्छे बनते हैं laddu. बट इस टाइम मेरे पास यही था, नॉर्मली जो हम रोटियां बनाते हैं वही आटा था, तो उसी से मैं काम चला रही हूँ। तो इस तरीके से आपको ले लेना, बिल्कुल बारीक पाउडर वाला आटा है, तो आपके पास जो भी आटा हो आप ले सकते हो, क्योंकि हमारे पास सभी के पास अवेलेबल नहीं होता है दरदरा आटा, इसलिए मैं बिल्कुल बारीक आटे से आपको बनाना बताऊंगी। तो ये सबसे पहले मैंने कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई को मैंने अच्छी तरीके से गर्म कर लिया था। तो अब क्या है ना, हम इसको 4 से 5 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे सेक लेंगे गेहूं के आटे को। और ये मैंने थोड़ा सा इस तरीके से आप ये देख सकते हैं, कड़ची के लिए आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने चमचा लिया है। तो आपको बिल्कुल इस तरीके से प्लेन चमचा लेना और अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर कर आपको अच्छे तरीके से पका लेना है। बिल्कुल लो फ्लेम होना चाहिए गैस का, इस चीज़ का ध्यान रखना है। आप जितनी धीमे आंच पे इसको सेकोगे ना, आंच पे गेहूं के आटे को, उतना ही अच्छे laddu का टेस्ट आएगा। तो ये देख सकते हो इसका चेंज हो चुका है कलर, 4 से 5 मिनट हो चुके हैं। ज़्यादा अभी केवल अभी 70% ही सिका है आटा। तो अब इसमें सूजी ऐड कर देंगे। तो मैंने आप देख सकते हैं 300 ग्राम में 3 चम्मच सूजी ऐड की थी। ये वाली चम्मच का मैंने नाप लिया है, आप देख सकते हो। सूजी मैं इसलिए डाल रही हूँ ताकि जो सूजी हमारे जो laddu हैं ना उनको दानेदार बना देंगे, इसीलिए आपको सूजी का यूज़ करना है। तो इस तरीके से सूजी डाल के भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें besan डालेंगे। तो जितना मैंने आटा लिया उतना ही besan डालेंगे और besan डाल के भी अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। तो आपको इसी तरीके से अच्छी तरीके से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। और अब इसको ना हमें एक फिर से 6 मिनट के लिए सेक लेना है। सेकने में थोड़ी सी टाइम ज़्यादा लगता है, केवल अभी सिकाई में ही टाइम लगेगा, फिर तो बाद में तो ये फटाफट laddu बन जाएंगे। और बिल्कुल आपको लो फ्लेम पे इसको सेकना है तीनों ही चीज़ों को। और इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आने लग जाए ना, तब आपको गैस का फ्लेम बंद करना है। तो अभी तो हम इसको सेकते रहेंगे और बीच बीच में आपको चलाते रहना है। आप नॉर्मली ऐसे भी रख सकते हो, बट आपको चलाने में ज़्यादा ध्यान देना है। तो इसमें मैं 2 चम्मच घी डाल देती हूँ। तो अभी ना ये besan भी सिक चुका था आधा आधा, तो इस तरीके से मैंने घी डाल दिया 2 चम्मच के लगभग। 2 चम्मच से ज़्यादा मैं नहीं डाल रही हूँ, 2 चम्मच आप ले सकते हो। अगर आप चाहो तो 1 चम्मच घी का भी यूज़ कर सकते हो इसमें, और बिना घी के भी आप बना सकते हो। इसमें आप केवल मलाई का यूज़ कर सकते हो, बिना घी के भी बन जाता है अगर आप घी की जगह मलाई का यूज़ करोगे तो।
बट बात एक ही हो जाती है, इसीलिए मैंने घी का यूज़ किया और 2 चम्मच घी से मैं आपको बता रही हूँ बनाना। तो अब इसको सेक लेंगे घी डालने के बाद भी छः मिनट के लिए। तो छः मिनट हो चुके हैं, आप ये देख सकते हो। इस तरीके से इसका कलर भी अच्छा हो चुका है, आ चुका है। तो अब इसको दो मिनट के लिए और सेक लेंगे। मैं इसको बीस मिनट के लिए मैंने सेका है बिल्कुल लो फ्लेम पे। जब से मैं आटे को डाला है ना तब से मैंने इसको बीस मिनट हो चुके हैं मेरे को सेकते सेकते। तो आप गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, बिल्कुल ये दानेदार हमारा आटा सिक चुका है। तो अब गैस का फ्लेम बंद करेंगे और अब चीनी का यूज़ नहीं कर रही हूँ तो इस तरीके से मैं इस गुड़ को ले लूँगी। तो गुड़ आपको लेना है तो ये तीन मैंने इस तरीके से, इनको गुड़ की कांकरी भी बोलते हैं और कुछ लोग डली भी बोलते हैं। तो इस तरीके से मैंने तीन इस तरीके से गुड़ के पीस लिए हैं। तो अब इसको ना इस तरीके से कट कर कर डालना है जार में। तो बिल्कुल इस तरीके से आपको कट कर लेना है। और इस टाइम मैंने फ्रेश गुड़ का यूज़ किया था। और गुड़ आपको कोई भी ग्रोसरी स्टोर में मिल जाएगा। आसान तरीके से आप बिना चीनी के यूज़ किए हुए गुड़ के ही laddu बना सकते हो। और इसमें टेस्ट बहुत ही ऐसे मावे जैसा लगेगा। मैं आपको बताऊंगी कि आपने मावे के laddu बनाए उस तरीके से टेस्ट लगेगा। उसके लिए भी मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगी। तो सबसे पहले तो आपको गुड़ को इस तरीके से कट कर लेना है। और अगर आपको चीनी के बनाने हैं इस तरीके से गेहूं के आटे में चीनी आपको डाल के बनानी है तो आप ना इसको चीनी को थोड़ा सा आप मेल्ट कर सकते हो। जो चीनी का पाउडर रहता है ना उसको आप घी में मेल्ट करके उसके बाद भी मिला सकते हो। तो इस तरीके से मैंने सबसे पहले तो आप ये देख सकते हैं इस तरीके से गुड़ को तो कट कर कर ले लिया है। तो अब इसमें ना हम जो आटा है ना वो डालेंगे। ये मैंने सीखा हुआ आधी कटोरी ली है आटे की, तो इसको डालेंगे। और अब इसमें ना इलायची पाउडर डालेंगे। इससे होता है कि मावे जैसा फ्लेवर आता है और बिल्कुल पीस भी आराम से जाता है। तो मैंने अच्छी तरीके से इसको पीस लिया, आप ये देख सकते हो। तो अब इसको ना हम मिला लेंगे। तो अभी कढ़ाई थोड़ी गर्म है तो गरम गरम में इसमें मिला लेंगे हम गुड़। तो अभी ये थोड़ा थोड़ा ये गर्म है और थोड़ा ये थोड़ा ठंडा भी हो चुका है। तो अब इसको ना आप सबसे पहले तो इस तरीके से डाल लेना आपको पूरे गुड़ को। और अब अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। आप चाहो कलर आपको और भी अच्छा लेके आना है बिल्कुल मार्केट जैसा, तो आप इसको थोड़ा कम भी सेक सकते हो। और अगर प्योर आप गेहूं के आटे के बना रहे हो तो वो भी बना सकते हो, उसके भी अच्छे लगते हैं। मैंने बेसन केवल टेस्ट के लिए ऐड किया था, आप स्किप कर सकते हो। तो इस तरीके से ना आपको अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेना है। तो अब इसमें पहले हम कुछ और चीज़ें डाल देंगे। तो ये मैंने खरबूजे के बीज लिए, यहाँ पे देख सकते हो, क्यूमिन सीड्स भी इनको बोलते हैं, तो आप इसको भी डाल सकते हो। इससे होता है कि टेस्ट अच्छा आता है। और अब इसमें आप ये देख सकते हैं इस तरीके से मैंने डाल दिया। तो अब खरबूजे के बीज डालने के बाद इसमें मैंने खसखस डाल दिया, आप ये देख सकते हैं। तो इस तरीके से इसमें खसखस डाल देंगे और सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और अब इसमें हमें डालना है, लास्ट में ही मैंने इसमें डाल दिया था थोड़ा सा सौंठ का जो पाउडर होता है ना वो, जो सूखी अदरक होती है ना उसका मैंने पाउडर लिया था, तो वो डाल देंगे। तो अब ये थोड़ा सा इसमें दूध डालेंगे और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। दूध अगर आपको नहीं डालना है, दूध से होता है कि इसको एक हफ्ते के लिए स्टोर कर सकते हो। दूध अगर आप नहीं डालोगे ना तो इसको ना आप बहुत ही आसान तरीके से डेढ़ दो महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हो। तो इस तरीके से ना अच्छी तरीके से ये बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। ये laddu बनाने के फॉर्म में आ चुका है। तो अब इसके laddu बना लेंगे हम।
तो इस तरीके से ना बहुत ही आसान तरीके से आप ये laddu बना के तैयार कर सकते हो। देख सकते हो कितने आसान वे में laddu बन रहे हैं। तो इस तरीके से गेहूं के आटे के laddu बना के तैयार कर लेंगे और फिर इनको हम सर्व करेंगे। तो ये देख सकते हो बहुत ही आसान तरीके से laddu बन के तैयार हो चुके हैं। आप चाहो तो इसमें कोई भी और भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हो, टेस्ट वाकई भी इसका बहुत ही अच्छा आता है। और इस तरीके से इस लड्डुओं को आपने बना के ट्राई कर लिया ना तो घर में सभी को बहुत ही पसंद आने वाले हैं। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और मुझे कमेंट करके आपका एक्सपीरियंस ज़रूर बताइएगा। तो इस तरीके से मैं आपको दिखा भी देती हूँ अंदर से कितने ज़्यादा अच्छे बने हैं ये। तो इस तरीके से इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करके बताइएगा मुझे कमेंट करके। तो आज के लिए इतना ही, thank you.